एक दिसंबर 2023 से इंडिगो कंपनी के माध्यम से गोंदिया के बिरशी हवाई अड्डे से यात्री हवाई सेवा शुरू की गई। सेवा शुरू हो गई है और कुछ तकनीकी समस्याओं के कारण महज छह महीने में ही हवाई परिवहन सेवा बंद हो गई थी, लेकिन अब गोंदिया वासी एक बार फिर से हवाई सेवा का लाभ उठा सकेंगे, ऐसा एयरपोर्ट अथॉरिटी अधिकारी और श्री प्रफुल्ल पटेल इन्होंने कहा है। बिरशी हवाई अड्डे का निर्माण 1942 में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटिश सरकार द्वारा गोंदिया शहर से सटे बिरशी गांव में किया गया था। हालांकि चूंकि यह हवाई अड्डा आजादी से पहले पूरी तरह से नष्ट हो गया था, 2005 में तत्कालीन केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री प्रफुल्ल पटेल ने इस हवाई अड्डे का आधुनिकीकरण किया और एक अंतर्राष्ट्रीय मानक हवाई अड्डा बनाया। ऐसा हो रहा है और कोई भी केवल उनतीस सौ रुपए में गोंदिया से हैदराबाद तक हवाई यात्रा कर सकता है।
जो इंडिगो एयरलाइंस है, जो देश की एक सबसे बड़ी एयरलाइंस ऑपरेटिंग कंपनी है, उनकी गोंदिया हैदराबाद गोंदिया ना, इस तरह से फ़्लाइट शुरू होने वाली है। एक दिसंबर से शुरू होना प्रस्तावित है ये। और ये शेड्यूल एयरलाइंस मतलब रेगुलर एयरलाइंस के तौर पे काम करने वाली है। डेली हफ्ते में सातों दिन साढ़े बारह बजे यहाँ से डिपार्चर होगा गोंदिया से हैदराबाद का। और ये इस पूरे प्रदेश के लिए एक बहुत अच्छी सुविधा शुरू हो रही है। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा है कि हम हमारे लोग गोंदिया से हैदराबाद जाके, हैदराबाद से वो जितना कनेक्शंस हैं इंडिगो के और बाकी एयरलाइंस के, उसको वो एक्सेस कर पाएंगे। तो हमने जैसा टिपिकली देखा कि गोंदिया से मुंबई पहुंचने के लिए हम साढ़े पाँच छः घंटे में मुंबई पहुंच पाएंगे, पूना पहुंच पाएंगे, सात घंटे में पूना पहुंच पाएंगे। तो इस तरीके से हमें पूरी कनेक्टिविटी हमें मिल जाएगी इंडिगो एयरलाइंस की।
सर, दिन में कितनी बार ये सुविधा रहने वाली है यहाँ से?
फ़िलहाल जो शुरुआत हो रही है वो दिन में एक फ़्लाइट है होगी, साढ़े बारह का यहाँ से डिपार्चर है गोंदिया से हैदराबाद का।
और वापसी?
जो हैदराबाद से फ़्लाइट आएंगी दस बजे वहाँ से स्टार्ट होगी। जो फ़्लाइट है हैदराबाद से दस बजे स्टार्ट होगी और गोंदिया में करीब बारह बज के पाँच मिनट को लैंड करेगी और साढ़े बारह बजे यहाँ से डिपार्ट करेगी हैदराबाद के लिए। ये अस्सी सीटर का है, एटी सीटर इस कैपेसिटी इसमें, लोग अस्सी लोग इसमें ट्रैवल कर सकते हैं डेली।
INBCN NEWS के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।